LAC पर चीन लगातार कुछ ऐसा कर दे रहा है जिसके बाद से ये तो समझ आ ही नहीं रहा कि आखिर चीन चाहता क्या है। इस बार मामला जो है वो 21 अगस्त का है। बताया जा रहा है कि 21 अगस्त को चारागाह में उसने चरवाहों को रोका है, जिसके बाद से भारत और चीन के दोनों तरफ के कमांडरों की बैठक हुई और इसके बाद इस मामले को सुलझाया गया। दरअसल चीन एक तरफ कहता है कि बातचीत से मसले को हल किया जाए, लेकिन रह रहकर वो कुछ ऐसा कर देता है जिसके बाद ये तमाम बातें सिर्फ बातें लगती हैं। जानकारी के मुताबिक ये घटना Demchok के पास मौजूद चारागाह की है। इसके बाद भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच 26 अगस्त को इस मामले को लेकर बैठक हुई। दोनों देशों के सैनिकों के बीच हुई बैठक के बाद मामले को फिलहाल सुलझा लिया गया है, लेकिन दोनों देश के सैनिक Demchok के पास मौजूद चारागाह पर नजर बनाए हुए हैं। आपको बता दें कि Eastern Ladakh में अरुणाचल प्रदेश तक फैली LAC पर कुल 23 संवेदनशील इलाके हैं। इसमें Demchok भी एक ऐसा इलाका है। दरअसल कहा जाता है Demchok के बारे में कि चीन ने अपनी सीमा में Demchok के जैसा या Demchok के नाम पर ही एक गांव बसा रखा है और उसे कहता है कि वो असली Demchok है। वहां पर उसने लोगों को लाकर बसाया है, वहां पर उसने तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर्स को बिल्ड किया है और उस Demchok को वो प्रमोट करता है। वो कहता है कि ये वाला जो Demchok है वो ज़्यादा असली है। दरअसल Demchok इतना संवेदनशील है कि यहाँ पर वैसे ही भारतीय सेना अपनी कड़ी नज़र रखती है, लेकिन इस मामले के बाद से दोनों तरफ की सेनाएं यहाँ पर काफ़ी सतर्क हो गई हैं। साल 2018 में चीनी सैनिक Demchok में 300 से 400 मीटर अंदर तक आ गए थे। उन्होंने कुछ टेंट भी उखाड़े थे। इसके बाद दोनों देशों के सैनिकों के बीच बातचीत हुई और मामले को तब कंट्रोल किया गया था। साल 2020 के अक्टूबर में पीएलए का एक सैनिक Demchok से ही पकड़ा गया था। वो 19 अक्टूबर 2020 को पूर्वी लद्दाख के Demchok सेक्टर में भटक गया था। पूछताछ के बाद भारतीय सेना ने उसको वापस चीन भेज दिया। वो सैनिक कॉर्पोरल रैंक पर था और चीन की शांगजी इलाके का रहने वाला था। उसके पास से सिविल और मिलिट्री डॉक्यूमेंट्स बरामद हुए थे। आपको बता दें कि ये इलाका बेहद संवेदनशील है, लेकिन यहाँ पर जो घटना अब सामने आई है उसके बाद से फिर से दोनों सेनाएं एक दूसरे के आमने सामने हैं और ये कह लें कि जो तनाव जिसे खत्म करने के लिए कई दौर की बातचीत हो चुकी है वो तनाव खत्म नहीं हुआ, बल्कि रह रहकर चीन की तरफ से भारतीय सेना को उकसाया जा रहा है।